सावन के व्रत में भूलकर भी ना खाएं ये चीज़ें, जानें किस्मत खुलने का कुछ संकेत। नंबर एक, सावन माह में यदि आपके द्वार पर कोई भी आए, जैसे गाय, बैल, भिक्षु आदि, वह सभी अतिथि होते हैं, उन्हें भगाना नहीं चाहिए। नंबर दो, सावन माह में किसी का अपमान न करें, खासकर देवता, माता पिता, गुरु, जीवन साथी, मित्र और मेहमान। इस माह किसी भी जीव को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। नंबर तीन, इस माह में दाढ़ी या सिर के बाल नहीं कटाना चाहिए, नाखून भी नहीं कटाना चाहिए। नंबर चार, सावन माह में शिव पूजा में कोई गलती नहीं करना चाहिए, जैसे शिवलिंग पर हल्दी, कुमकुम, केतकी का फूल या तुलसी अर्पित करना, शिवलिंग के समक्ष ताली या शंख बजाना। नंबर पाँच, सावन के महीने में हरी पत्तेदार सब्जियां नहीं खानी चाहिए। इस महीने में पत्तेदार सब्जियां शरीर में वात को बढ़ाती हैं। इसके अलावा मानसून के दिनों में कीड़ों का संक्रमण अधिक होता है। नंबर छः, सावन के महीनों में बैंगन नहीं खाया जाता है। बरसात के दिनों में बैंगन में कीड़ों का प्रभाव अधिक होता है। नंबर सात, सावन के महीने में दूध, डेयरी प्रोडक्ट का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिनों गाय भैंस चारे के साथ बारिश की संक्रमित चीज़ें भी खा लेती हैं, इससे उनका दूध विषैला हो जाता है। इसलिए सावन मास में दूध शिव जी को तो अर्पित होता है पर सेवन नहीं किया जाता। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।